इस कहानी के सभी पात्र और घटनाएं कालपनिक है अस्थान भी कालपनिक है और जितनी भी कहाने में चीज़े दिखाई जाएगी वो मात्र एक दिमाग के सोच है इसका किसी से भी व्यक्ति विशेश, अस्थान या किसी भी चाति धर्म को लेकर कोई भी समंद नहीं रखता है यदि किसी व्यक्ति से इसकी समानता मिलती है तो एक मात्र संयोग कहा जाएगा और इस कहानी के माध्यम से किसी भी व्यक्ति विशेश को ठेस पहुचाने का इरादा बिलकुल भी नहीं है तो ऐसे में कोई भी व्यक्ति या मनुस्य इस कहानी को देखकर वह अपने दिल पर या अपने किसी भी चीजों पर लेने की कोशिस न करें आप चित्रण के मात्यम से इसका लुप्त उठाएं और आप पूरा एंजोई करते रहें और एक कहानी के रूप में देखें नमस्ते दोस्तों और एक नई मुवी रिवियू की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से फरफूर फिल्म साउत की होती हैं ऐसे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जिस मुवी के बारे में उसका नाम है वीर सिमा रेडि इस मुवी में कौन-कौन से एक्टर ने अपना लीड रोल निभाया है किस तरीके से काम किया है किस तरीके से इस मुवी ने जबरदस्ट एक्शन और जबरदस्ट खमाई की है इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस मुवी के फुल एक्स्प्लेन करने बारे हैं साउत एक्शन से फरपूर फिल्म हैं अगर आप देखना फसंद करते हैं तिस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजेगा दोस्तों वीर सिम्हा रेडी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउत की है और साउत की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज की गई है फिल्म में नंदापुरी, बाल कृष्ण, मुख के भूमिका में हैं मीडिया रिपोर्ट के अनुशार बाल कृष्ण के फैंस फिल्म के ओडेटीव रिलीज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सिम्हा रेडी ओडेटीव फ्लेटफॉर्म डिजनी प्लस होस्ट श्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुशार मिली जुली परतिग्रियाओं के वावजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदर्शन किया है वीदेशों में शुरुआत पर इसकी काफी अच्छा कलक्षन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है बाल क्रिशन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुत्य हसन और वरलक्षमी सरत कुमार भी दिखाई दिखेंगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद मालिनी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हरानी होगी यह फिल्म 110 करोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर टोटल कुल कमाई 500 करोड रुपे की कर लिया है लगभग तो दोस्तों यह फिल्म वीरा सिम्मा रेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मुवी रिवीव की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से भरपूर फिल्म साउथ की होती है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जिस मुवी के बारे में उसका नाम है وीर सिमा रेडी इस मुवी में कौन-कौन से एक्टर ने अपना लीड ड्रोल निभाया है किस तरीके से काम किया है, किस तरीके से इस मुवी ने जबरदस्ट एक्षन और जबरदस्ट कमाई की है इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस मुवी के फुल एक्स्प्लेन करने बारे हैं साउथ एक्षन से फरफूर फिल में अगर आप देखना फसंद करते हैं इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी सस्क्राइब कर दीजेगा दोस्तों वीर सिमा रेडी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउथ की है और साउथ की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भे रिलीज की गई है फिल्म में नंदापुरी, बाल कृष्ण, मुख के भूमिका में है मीडिया रिपोर्ट के अनुशार बाल कृष्ण के फैंस फिल्म के ओडेटीफ रिलिज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सिमा रेडी ओटेटीफ लेटफॉर्म डिजनी फ्लस होस्ट स्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुशार मिली जुली परतिग्रियाओं के बावजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदसन किया है विदेशों में शुरुआत पर इसकी काफी अच्छा कलक्षन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है वह बाल क्रिशन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुतु हसन और वरलक्षमी सरत कुमार भी दिखाई दिखेंगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद माले नहीं के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हरानी होगी यह फिल्म 110 करोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर टोटल कुल कमाई 500 करोड रुपे की कर लिया है लगपग तो दोस्तों यह तो फिल्म वीरा सिम्भा रेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मुवी रिवियू की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से फिल्म साउत की होती है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जिस मुवी के बारे में उसका नाम है वीर सिम्भा रेडी इस मुवी में कौन-कौन से एक्टर ने अपना लीड डोल निभाया है, किस तरीके से काम किया है, किस तरीके से इस मुवी ने जबरदस्ट एक्षन और जबरदस्ट खमाई की है, इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस मुवी के फुल एक्स्प्लेन करने बारे हैं साउथ एक्सन से फरपूर फिल्में अगर आप देखना फसंद करते हैं तिस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी सस्क्राइब कर दीजेगा दोस्तों वीर सिम्हा रेडी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउथ की है और साउथ की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज की गई है फिल्म में नंदापूरी बाल कृषन मुख के भूमिका में है मीडिया रिपोर्ट के अनुसार बाल कृषन के फैंस फिल्म के ओडेटीव रिलिज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सिमा रेडी ओडेटीव लेकफॉर्म डिजनी प्लस होस्ट स्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुसार मिली जुली परतिग्रियाओं के बावजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदसन किया है वीदेशों में शुरुआत पर इसकी काफी अच्छा कलक्सन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है बाल कृष्णन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुत्य हसन और वरलक्ष्मी सरत कुमार भी दिखाई दिखेंगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद माले निहनी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हैरानी होगी यह फिल्म 110 करोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर टोटल कुल कमाई 500 करोड रुपे की कर लिया है लगभग तो दोस्तों यह फिल्म वीरा सिमारेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मुवी रिवीव की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से भरपूर फिल्म साउत की होती है ऐसे में आज की इस फीडियो में हम बात करने वाले हैं जिस मूवी के बारे में उसका नाम है वीर सिम्मा रेडी इस मूवी में कौन-कौन से एक्टर ने अपना लीड डोल निभाया है किस तरीके से काम किया है किस तरीके से इस मुवी ने जबरदस्ट एक्षन और जबरदस्त कमाई की है इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस मुवी के फुल एक्स्प्लेट करने बारे हैं South action से फरपूर फिल्में अगर आप देखना फसंद करते हैं तिस विडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी सस्क्राइब कर दीजेगा दोस्तों वीर सिंभा रेड़ी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउत की है और साउत की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज की गई है फिल्म में नंदापुरी, बाल कृष्ण, मुख के भूमिका में है मीडिया रिपोर्ट के अनुशार बाल कृष्ण के फैंस फिल्म के ओडेटीव रिलिज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सिमा रेडी ओटेटीव फ्लेटफॉर्म डिजनी प्लस होस्ट स्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुशार मिली जुली परतिग्रियाओं के बाबजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदसन किया है विदेशों में शुरुवात पर इसकी काफी अच्छा कलक्शन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है बाल कृष्णन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुतु हसन और वरलक्षमी सरत कुमार भी दिखाई दिखेंगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद मालिन नी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हैरानी होगी यह फिल्म 110 करोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर टोटल कुल कमाई 500 करोड रुपे की कर लिया है लगबग तो दोस्तों यह तो फिल्म वीरा सिम्हा रेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मुवी रिवीव की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से फिल्म साउत की होती है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम बात करने बारे हैं जिस मुवी के बारे में उसका नाम है वीर सिम्हा रेडी इस movie में कौन-कौन से actor ने अपना lead role निभाया है किस तरीके से काम किया है किस तरीके से इस movie ने जबरदस्ट action और जबरदस्ट खमाई की है इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस movie के full explain करने बारे हैं साउत एक्षन से फरपूर फिल्में अगर आप देखना फसंद करते हैं तिस विडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी सस्क्राइब कर दीजेगा दोस्तों वीर सिंभा रेड़ी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउत की है और साउत की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज की गई है फिल्म में नंदापुरी, बाल कृष्ण, मुख के भूमिका में है मीडिया रिपोर्ट के अनुशार बाल कृष्ण के फैंस फिल्म के ओडेटीब पर रिलिज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सिमा रेडी ओटरिटीब फ्लेटफॉर्म डिजनी फ्लस होस्ट श्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुशार मिली जुली परतिकरियाओं के वाबजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदसन किया है वीदेशों में शुरुवात पर इसकी काफी अच्छा कलक्षन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है वाल कृष्णन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुतु हसन और वरलक्ष्मी सरत कुमार भी दिखाई दिखेंगे फिल्म की कहानी साइम आदम बुरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद मालिन हनी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हरानी होगी यह फिल्म 110 करोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर टोटल कुल कमाई 500 करोड रुपे की कर लिया है लगपग तो दोस्तों यह फिल्म वीरा सिम्हा रेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मुवी रिवियो की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से फिल्म साउत की होती है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जिस मुवी के बारे में उसका नाम है वीर सिम्हा रेडी इस मूवी में कौन-कौन से एक्टर ने अपना लीड रोल निभाया है, किस तरीके से काम किया है, किस तरीके से इस मूवी ने जबरदस्ट एक्शन और जबरदस्ट खमाई की है, इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस मुवी के फुल एक्स्प्लेन करने बारे हैं साउत एक्सन से फरपूर फिल्म हैं अगर आप देखना फसंद करते हैं तिस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी सस्क्राइब कर दीजेगा दोस्तों वीर सिंभा रेड़ी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउत की है और साउत की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज की गई है फिल्म में नंदापूरी बाल कृष्ण मुख के भूमिका में है मीडिया रिपोर्ट के अनुशार बाल कृष्ण के फैंस फिल्म के ओडेटीव पर रिलिज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सिमा रेडी ओडेटीव फ्लेटफॉर्म डिजनी प्लस होस्ट श्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुसार मिली जुली परतिग्रियाओं के बावजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदर्शन किया है वीदेशों में शुरुआत पर इसकी काफी अच्छा कलक्शन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है बाल कृष्णन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुत्यु हसन और वरलक्ष्मी सरत कुमार भी दिखाई दिएंगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपीचंद मालिनिनी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हरानी होगी यह फिल्म 110 करोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर टोटल कुल कमाई 500 करोड रुपे की कर लिया है लगभग तो दोस्तों यह थे फिल्म वीरा सिम्हारेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मुवी रिवियो की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से फिल्म साउत की होती है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जिस मुवी के बारे में उसका नाम है वीर सिम्हारेडी इस मूवी में कौन-कौन से एक्टर ने अपना लीड रोल निभाया है, किस तरीके से काम किया है, किस तरीके से इस मूवी ने जबरदस्ट एक्षन और जबरदस्ट खमाई की है, इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस मुवी के फुल एक्स्प्लेन करने बारे हैं साउत एक्षन से फरपूर फिल्म हैं अगर आप देखना फसंद करते हैं तिस विडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी सस्क्राइब कर दीजेगा दोस्तों वीर सिंभा रेड़ी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउत की है और साउत की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज की गई है फिल्म में नंदापूरी बाल कृषन मुख के भूमिका में है मीडिया रिपोर्ट के अनुशार बाल कृषन के फैंस फिल्म के ओडेटीव रिलिज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सिमा रेडी ओडेटीव लेटफॉर्म डिजनी प्लस खोस्ट श्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुसार मिली जुली परतिग्रियाओं के बावजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदर्शन किया है बिदेशों में शुरुआत पर इसकी काफी अच्छा कलक्षन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है बाल कृष्णन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुतु हसन और वरलक्ष्मी सरत कुमार भी दिखाई दिएंगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद मालिनीनी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हरानी होगी यह फिल्म 110 क्रोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर टोटल कुल कमाई 500 क्रोड रुपे की कर लिया है लगबग तो दोस्तों यह था फिल्म वीरा सिम्हारेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मूवी रिवियू की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से फिल्म साउत की होती है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जिस मूवी के बारे में उसका नाम है वीर सिम्हारेडी इस movie में कौन-कौन से actor ने अपना lead role निभाया है, किस तरीके से काम किया है, किस तरीके से इस movie ने जबरदस्ट action और जबरदस्ट खमाई की है इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस movie के full explain करने बारे है South action से फरपूर फिल्में अगर आप देखना फसंद करते हैं इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी सस्क्राइब कर दीजेगा दोस्तों वीर सिंभा रेडी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउथ की है और साउथ की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज जी गई है फिल्म में नंदापुरी, बाल कृष्ण, मुख के भूमिका में है मीडिया रिपोर्ट के अनुशार बाल कृष्ण के फैंस फिल्म के ओडेटीव रिलिज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सिमा रेडी ओटेटीव फ्लेकफॉर्म डिजनी प्लस होस्ट स्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुशार मिली जुली परतिग्रियाओं के बावजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदसन किया है विदेशों में शुरुवात पर इसकी काफी अच्छा कलक्शन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है वह बाल क्रिश्नन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुत्य हसन और वरलक्षमी सरत कुमार भी दिखाई दिखेंगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद मालिन नी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हरानी होगी यह फिल्म 110 क्रोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर टोटल कुल कमाई 500 क्रोड रुपे की कर लिया है लगभग तो दोस्तों यह तो फिल्म वीरा सिम्हा रेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मूवी रिवियू की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से फिल्म साउत की होती है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जिस मूवी के बारे में उसका नाम है वीर सिम्हा रेडी इस मुवी में कौन-कौन से एक्टर ने अपना लीड डोल निभाया है, किस तरीके से काम किया है, किस तरीके से इस मुवी ने जबरदस्ट एक्षन और जबरदस्ट खमाई की है, इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस मुवी के फुल एक्स्प्लेन करने बारे हैं साउथ एक्सन से फरपूर फिल्में अगर आप देखना फसंद करते हैं इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी सस्क्राइब कर दीजेगा दोस्तों वीर सिम्हा रेडी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउथ की है और साउथ की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज की गई है फिल्म में नंदापुरी, बाल कृषन, मुक के भूमिका में है मीडिया रिपोर्ट के अनुशार बाल कृष्ण के फैंस फिल्म के ओडेटीव रिलिज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर शिमा रेडी ओडेटीव फ्लैटफॉर्म डिजनी प्लस होस्ट स्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुशार मिली जुली परतिग्रियाओं के बावजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदसन किया है वीदेशों में शुरुआत पी इसकी काफी अच्छा कलक्शन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है बाल क्रिष्णन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुत्य हसन और वरलक्षमी सरत कुमार भी दिखाई दिखेंगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद माले निनी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हैरानी होगी यह फिल्म 110 करोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर टोटल कुल कमाई 500 करोड रुपे की कर लिया है लगभग तो दोस्तों यह फिल्म वीरा सिम्हा रेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मुवी रिवीव की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से भरपूर फिल्म साउत की होती है ऐसे में आज की इस फीडियो में हम बात करने वाले हैं जिस मुवी के बारे में उसका नाम है वीर सिम्मा रेड़ी इस मुवी में कौन-कौन से actor ने अपना lead roll निभाया है किस तरीके से काम किया है किस तरीके से इस movie ने जबरदस्ट action और जबरदस्ट कमाई की है इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस movie के full explain करने बारे हैं South action से फरपूर film में अगर आप देखना फसन्द करते हैं तिस विडियो को like कर दीजेगा और इस channel को भी subscribe कर दीजेगा दोस्तों वीर सिम्हा रेडी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउत की है और साउत की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज की गई है फिल्म में नंदापुरी, बाल क्रिशन, मुख के भूमिका में है मीडिया रिपोर्ट के अनुशार बाल क्रिशन के फैंस फिल्म के ओडेटीव रिलिज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सिमा रेडी ओटेटीव फ्लेटफॉर्म डिजनी प्लस खोस्ट श्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुशार मिली जुली परतिकरियाओं के बाबजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदसन किया है वीदेशों में शुरुवात पर इसकी काफी अच्छा कलक्षन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है वाल कृष्णन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुतु हसन और वरलक्ष्मी सरत कुमार भी दिखाई दिखेंगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद मालिन नी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हैरानी होगी यह फिल्म 110 करोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर टोटल कुल कमाई 500 करोड रुपे की कर लिया है लगपग तो दोस्तों यह फिल्म वीरा सिम्हारेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मुवी रिवीव की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से फिल्म साउत की होती है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम बात करने बारे हैं जिस मुवी के बारे में उसका नाम है वीर सिम्हारेडी इस मूवी में कौन-कौन से एक्टर ने अपना लीड रोल निभाया है, किस तरीके से काम किया है, किस तरीके से इस मूवी ने जबरदस्ट एक्शन और जबरदस्ट खमाई की है, इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस मुवी के फुल एक्स्प्लेन करने बारे हैं साउत एक्सन से फरपूर फिल्म हैं अगर आप देखना फसंद करते हैं तिस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी सस्क्राइब कर दीजेगा दोस्तों वीर सिंभा रेड़ी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउत की है और साउत की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज की गई है फिल्म में नंदापूरी बाल कृषन मुख के भूमिका में है मीडिया रिपोर्ट के अनुशार बाल कृषन के फैंस फिल्म के ओटेटीव पर रिलिज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सिमा रेडी ओटेटीव फ्लेटफॉर्म डिजनी प्लस खोस्ट श्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुसार मिली जुली परतिकरियाओं के बावजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदर्शन किया है वीदेशों में शुरुआत पर इसकी काफी अच्छा कलक्षन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है बाल कृष्णन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुत्यु हसन और वरलक्षमी सरत कुमार भी दिखाई दिएंगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपीचंद मालिनिनी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हरानी होगी यह फिल्म 110 करोड रुपे में वजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर टोटल कुल कमाई 500 करोड रुपे की कर लिया है लगभग तो दोस्तों यह था फिल्म वीरा सिम्हारेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मुवी रिवियो की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से फिल्म साउत की होती है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जिस मुवी के बारे में उसका नाम है वीर सिम्हारेडी इस मुवी में कौन-कौन से एक्टर ने अपना लीड रोल निभाया है, किस तरीके से काम किया है, किस तरीके से इस मुवी ने जबरदस्ट एक्षन और जबरदस्ट खमाई की है, इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस मुवी के फुल एक्स्प्लेन करने बारे हैं साउत एक्षन से फरपूर फिल्म हैं अगर आप देखना फसंद करते हैं तिस विडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी सस्क्राइब कर दीजेगा दोस्तों वीर सिंभा रेड़ी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउत की है और साउत की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज की गई है फिल्म में नंदापूरी बाल कृषन मुख के भूमिका में है मीडिया रिपोर्ट के अनुशार बाल कृषन के फैंस फिल्म के ओडेटीव रिलिज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सिमा रेडी ओडेटीव लेटफॉर्म डिजनी प्लस खोस्ट श्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुसार मिली जुली परतिग्रियाओं के बावजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदर्शन किया है वीदेशों में शुरुआत पर इसकी काफी अच्छा कलक्शन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है वह बाल कृष्णन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुतु हसन और वरलक्षमी सरत कुमार भी दिखाई दिएंगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद मालिनीनी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हरानी होगी यह फिल्म 110 करोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर टोटल कुल कमाई 500 करोड रुपे की कर लिया है लगबग तो दोस्तों यह तो फिल्म वीरा सिम्हारेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मुवी रिवियू की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से फिल्म साउत की होती है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम बात करने बाले हैं जिस मुवी के बारे में उसका नाम है वीर सिम्हारेडी इस मुवी में कौन-कौन से एक्टर ने अपना लीड रोल निभाया है, किस तरीके से काम किया है, किस तरीके से इस मुवी ने जबरदस्ट एक्षन और जबरदस्ट खमाई की है, इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस मुवी के फुल एक्स्प्लेन करने बारे हैं साउथ एक्सन से फरपूर फिल्म हैं अगर आप देखना फसंद करते हैं तिस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी सस्क्राइब कर दीजेगा दोस्तों वीर सिंभा रेड़ी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउथ की है और साउथ की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज की गई है फिल्म में नंदापूरी बाल कृषन मुख के भूमिका में है मीडिया रिपोर्ट के इनुशार बाल कृषन के फैंस फिल्म के ओडेटीफ रिलिज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सिमा रेडी ओडेटीफ लेटफॉर्म डिजनी फ्लस खोस्ट स्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुसार मिले जुली परतिग्रियाओं के बावजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदर्शन किया है विदेशों में शुरुआत पर इसकी काफी अच्छा कलक्षन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है वह बाल कृष्णन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुतु हसन और वरलक्षमी सरत कुमार भी दिखाई दिएंगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद माले निहनी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हैरानी होगी यह फिल्म 110 करोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर टोटल कुल कमाई 500 करोड रुपे की कर लिया है लगपग तो दोस्तों यह थे फिल्म वीरा सिम्हारेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मुवी रिवियू की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से फिल्म साउत की होती है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जिस मुवी के बारे में उसका नाम है वीर सिम्हारेडी इस movie में कौन-कौन से actor ने अपना lead rule निभाया है, किस तरीके से काम किया है, किस तरीके से इस movie ने जबरदस्ट action और जबरदस्थ खुमाई की है, इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस movie के full explain करने बारे हैं साउथ एक्सन से फरपूर फिल्में अगर आप देखना फसंद करते हैं तिस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी सस्क्राइब कर दीजेगा दोस्तों वीर सिम्हा रेडी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउथ की है और साउथ की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में बे रिलीज की गई है फिल्म में नंदापुरी, बाल कृष्ण, मुख के भूमिका में है मीडिया रिपोर्ट के अनुशार बाल कृष्ण के फैंस फिल्म के ओडेटीव रिलिज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सिमा रेडी ओटेटीव फ्लेटफॉर्म डिजनी प्लस होस्ट स्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुशार मिली जुली परतिकरियाओं के बाबजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदसन किया है विदेशों में शुरुआत पर इसकी काफी अच्छा कलक्शन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है बाल कृष्णन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुतु हसन और वरलक्ष्मी सरत कुमार भी दिखाई दिखेंगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावए रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद मालिन नी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हरानी होगी यह फिल्म 110 करोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर टोटल कुल कमाई 500 करोड रुपे की कर लिया है लगभग तो दोस्तों यह तो फिल्म वीरा सिम्हा रेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मुवी रिवियू की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से फिल्म साउत की होती है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जिस मुवी के बारे में उसका नाम है वीर सिम्हा रेडी इस मुवी में कौन-कौन से एक्टर ने अपना लीड डोल निभाया है, किस तरीके से काम किया है, किस तरीके से इस मुवी ने जबरदस्ट एक्शन और जबरदस्ट कमाई की है, इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस मुवी के फुल एक्स्प्लेन करने बारे हैं साउत एक्सन से फरपूर फिल्में अगर आप देखना फसंद करते हैं तिस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी सस्क्राइब कर दीजेगा दोस्तों वीर सिम्हा रेडी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउत की है और साउत की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज की गई है फिल्म में नंदापुरी, बाल कृषन, मुख के भूमिका में हैं मीडिया रिपोर्ट के अनुशार बाल कृषन के फैंस फिल्म के ओडेटीव रिलीज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सिम्हा रेडी ओडेटीव फ्लैटफॉर्म डिजनी प्लस होस्ट स्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुशार मिली जुली परतिग्रियाओं के बाबजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदर्शन किया है वीदेशों में शुरुआत पर इसकी काफी अच्छा कलक्शन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है बाल कृष्णन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुत्य हसन और वरलक्ष्मी सरत कुमार भी दिखाई दिखेंगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद मालेलिनी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हैरानी होगी यह फिल्म 110 करोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर टोटल कुल कमाई 500 करोड रुपे की कर लिया है लगभग तो दोस्तों यह फिल्म वीरा सिम्हा रेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मुवी रिवीव की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से भरपूर फिल्म साउत की होती है ऐसे में आज की इस फीडियो में हम बात करने बाले हैं जिस मूवी के बारे में उसका नाम है वीर सिम्मा रेडी इस मूवी में कौन-कौन से एक्टर ने अपना लीड डोल निभाया है किस तरीके से काम किया है किस तरीके से इस मुवी ने जबरदस्ट एक्शन और जबरदस्ट कमाई की है इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस मुवी के full explain करने बारे हैं साउ्ट एक्शन से फ़रपूर फिल्म में अगर आप देखना फसंद करते हैं ते इस विडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी सस्क्राइब कर डिचेगा दोस्तों वीर सिंभा रेडी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउत की है और साउत की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज की गई है फिल्म में नंदापुरी, बाल कृष्ण, मुख के भूमिका में है मीडिया रिपोर्ट के अनुशार बाल कृष्ण के फैंस फिल्म के ओडेटीव रिलिज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सिमा रेडी ओटरिटीव फ्लैटफॉर्म डिजनी फ्लस होस्ट श्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुशार मिली जुली परतिकरियाओं के बाबजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदर्शन किया है वीदेशों में शुरुआत पर इसकी काफी अच्छा कलक्षन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है वह बाल कृष्णन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुतु हसन और वरलक्ष्मी सरत कुमार भी दिखाई दिखेंगे फिल्म की कहानी साइम आदम बुरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद मालिनी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हरानी होगी यह फिल्म 110 करोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर टोटल कुल कमाई 500 करोड रुपे की कर लिया है लगपग तो दोस्तों यह फिल्म वीरा सिम्हा रेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मुवी रिवियो की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से फिल्म साउत की होती है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जिस मुवी के बारे में उसका नाम है वीर सिम्हा रेडी इस movie में कौन-कौन से actor ने अपना lead role निभाया है किस तरीके से काम किया है किस तरीके से इस movie ने जबरदस्ट action और जबरदस्ट खमाई की है इन सभी के बारे में वात करने बारे हैं और इस movie के full explain करने बारे हैं साउथ एक्षन से फरपूर फिल्में अगर आप देखना फसंद करते हैं तिस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी सस्क्राइब कर दीजेगा दोस्तों वीर सिम्हा रेडी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउथ की है और साउथ की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज की गई है फिल्म में नंदापुरी, बाल कृष्ण, मुख के भूमिका में है मीडिया रिपोर्ट के अनुशार बाल कृष्ण के फैंस फिल्म के ओडेटीव रिलिज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सिमा रेडी ओटेटीव फ्लेटफॉर्म डिजनी प्लस होस्ट स्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुशार मिली जुली परतिग्रियाओं के बाबजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदसन किया है वीदेशों में शुरुवात पर इसकी काफी अच्छा कलक्शन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है वह बाल कृष्णन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुतु हसन और वरलक्षमी सरत कुमार भी दिखाई दिखेंगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद मालिनी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हरानी होगी यह फिल्म 110 क्रोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर टोटलल कुल कमाई 500 क्रोड रुपे की कर लिया है लगबग तो दोस्तों यह तो फिल्म वीरा सिम्हा रेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मुवी रिवियू की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से फिल्म साउत की होती है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम बात करने बाले हैं जिस मुवी के बारे में उसका नाम है वीर सिम्हा रेडी इस मुवी में कौन-कौन से एक्टर ने अपना लीड रोल निभाया है, किस तरीके से काम किया है, किस तरीके से इस मुवी ने जबरदस्ट एक्षन और जबरदस्ट खमाई की है, इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस मुवी के फुल एक्स्प्लेन करने बारे हैं साउथ एक्सन से फरपूर फिल्म हैं अगर आप देखना फसंद करते हैं तिस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी सस्क्राइब कर दीजेगा दोस्तों वीर सिंभा रेड़ी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउथ की है और साउथ की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज की गई है फिल्म में नंदापूरी बाल कृषन मुख के भूमिका में है मीडिया रिपोर्ट के अनुशार बाल कृषन के फैंस फिल्म के ओडेटीव रिलिज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सिमा रेडी ओडेटीव लेटफॉर्म डिजनी फ्लस खोस्ट स्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुसार मिली जुली परतिगिर्याओं के बावजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदर्शन किया है विदेशों में शुरुआत पर इसकी काफी अच्छा कलक्षन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है वह बाल कृष्णन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुतु हसन और वरलक्षमी सरत कुमार भी दिखाई दिएंगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद मालिनिनी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हैरानी होगी यह फिल्म 110 क्रोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर टोटल कुल कमाई 500 क्रोड रुपे की कर लिया है लगबग तो दोस्तों यह थे फिल्म वीरा सिम्हारेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मुवी रिवियू की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से फिल्म साउत की होती है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जिस मुवी के बारे में उसका नाम है वीर सिम्हारेडी इस movie में कौन-कौन से actor ने अपना lead role निभाया है किस तरीके से काम किया है, किस तरीके से इस movie ने जबरदस्ट action और जबरदस्ट कमाई की है इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस movie के full explain करने बारे हैं South action से फरपूर film हैं अगर आप देखना फसंद करते हैं इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी सस्क्राइब कर दीजेगा दोस्तों वीर सिम्हा रेडी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउत की है और साउत की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज की गई है फिल्म में नंदापुरी, बाल कृष्ण, मुख के भूमिका में है मीडिया रिपोर्ट के अनुशार बाल कृष्ण के फैंस फिल्म के ओडेटीव रिलिज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सिमा रेडी ओटेटीव फ्लेटफॉर्म डिजनी प्लस होस्ट स्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुशार मिली जुली परतिग्रियाओं के बावजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदसन किया है विदेशों में शुरुवात पर इसकी काफी अच्छा कलक्शन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है बाल कृष्णन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुतु हसन और वरलक्षमी सरत कुमार भी दिखाई दिखेंगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावए रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद मालिन नी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हरानी होगी यह फिल्म 110 करोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर टोटल कुल कमाई 500 करोड रुपे की कर लिया है लगभग तो दोस्तों यह तो फिल्म वीरा सिम्हा रेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मुवी रिवीव की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से फिल्म साउत की होती है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम बात करने बारे हैं जिस मुवी के बारे में उसका नाम है वीर सिम्हा रेडी इस मूवी में कौन-कौन से एक्टर ने अपना लीड रोल निभाया है, किस तरीके से काम किया है, किस तरीके से इस मूवी ने जबरदस्ट एक्शन और जबरदस्ट खमाई की है, इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस मुवी के फुल एक्स्प्लेन करने बारे हैं साउत एक्षन से फरपूर फिल्में अगर आप देखना फसंद करते हैं तिस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी सस्क्राइब कर दीजेगा दोस्तों वीर सिम्हा रेडी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउत की है और साउत की तमाम भासाओं के साथ-साथ हिंदी में भी रिलीज की गई है फिल्म में नन्दापुरी बाल कृषन मुख के भूमिका में हैं मीडिया रिपोर्ट के अनुसार बाल कृष्ण के फैंस फिल्म के ओडेटीब रिलिज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर शीमा रेडी ओडेटीब फ्लेटफॉर्म डिजनी फ्लस खोस स्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुसार मिली जुली परतिक्रियाओं के वाबजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदर्शन किया है बीदेशों में शुरुआत पर इसकी काफी अच्छा कलक्षन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है बाल क्रिशन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुत्य हसन और वरलक्ष्मी सरत कुमार भी दिखाई दिखेंगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद मालेलिनी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हैरानी होगी यह फिल्म 110 करोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर टोटल कुल कमाई 500 करोड रुपे की कर लिया है लगभग तो दोस्तों यह फिल्म वीरा सिम्हा रेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मुवी रिवीव की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से फरफूर फिल्म साउत की होती है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम बात करने बाले हैं जिस मूवी के बारे में उसका नाम है वीर सिम्मा रेडी इस मूवी में कौन-कौन से एक्टर ने अपना लीड डॉल निभाया है किस तरीके से काम किया है किस तरीके से इस movie ने जबरदस्ट action और जबरदस्ट खमाई की है इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और his movie के full explain करने बारे हैं South action से फरफूर फिल्म है अगर आप देखना फसंद करते हैं इस विटियो को लाइक कर दिएगा और इस channel को भी subscribe कर दिएगा दोस्तों वीर सिम्हा रेडी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउत की है और साउत की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज की गई है फिल्म में नंदापुरी बाल कृष्ण मुख के भूमिका में हैं मीडिया रिपोर्ट के अनुशार बाल कृष्ण के फैंस फिल्म के ओडेटी पर रिलीज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सीमा रेडी ओटरेटीफ फ्लैटफॉर्म डिजनी प्लस होस्ट श्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुशार मिली जुली परतिक्रियाओं के बावजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदसन किया है वीदेशों में शुरुवात पर इसकी काफी अच्छा कलक्षन देखा गया है वीर सीमा रेडी फिल्म जो है वह बाल कृष्णन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुत्य हसन और वरलक्ष्मी सरत कुमार भी दिखाई दिखेंगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद मालिनी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हरानी होगी यह फिल्म 110 करोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर टोटल कुल कमाई 500 करोड रुपे की कर लिया है लगपग तो दोस्तों यह तो फिल्म वीरा सिम्हा रेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मुवी रिवियू की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से फिल्म साउत की होती है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जिस मुवी के बारे में उसका नाम है वीर सिम्हा रेडी इस मूवी में कौन-कौन से एक्टर ने अपना लीड रोल निभाया है, किस तरीके से काम किया है, किस तरीके से इस मूवी ने जबरदस्ट एक्षन और जबरदस्ट खमाई की है, इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस मुवी के फुल एक्स्प्लेन करने बारे हैं साउत एक्सन से फरपूर फिल्म हैं अगर आप देखना फसंद करते हैं तिस विडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी सस्क्राइब कर दीजेगा दोस्तों वीर सिंभा रेड़ी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउत की है और साउत की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज की गई है फिल्म में नंदापूरी बाल कृष्ण मुख के भूमिका में है मीडिया रिपोर्ट के अनुशार बाल कृष्ण के फैंस फिल्म के ओडेटीव रिलिज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सीमा रेडी ओडेटीव फ्लेटफॉर्म डिजनी प्लस खोस्ट श्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुसार मिली जुली परतिग्रियाओं के बावजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदर्शन किया है बी देशों में शुरूआत पर इसकी काफी अच्छा कलक्सन देखा गया है वीर सीमा रेडी फिल्म जो है वह बाल क्रिशन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुत्यु हसन और वरलक्ष्मी सरत कुमार भी दिखाई दींगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद मालिनीनी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हरानी होगी यह फिल्म 110 करोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर टोटल कुल कमाई 500 करोड रुपे की कर लिया है लगबग तो दोस्तों यह तो फिल्म वीरा सिम्हारेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मूवी रिवियू की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से फिल्म साउत की होती है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम बात करने बारे हैं जिस मूवी के बारे में उसका नाम है वीर सिम्हारेडी इस मुवी में कौन-कौन से एक्टर ने अपना लीड डोल निभाया है, किस तरीके से काम किया है, किस तरीके से इस मुवी ने जबरदस्ट एक्षन और जबरदस्ट खमाई की है, इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस मुवी के फुल एक्स्प्लेन करने बारे हैं साउथ एक्सन से फरपूर फिल्में अगर आप देखना फसंद करते हैं तिस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी सस्क्राइब कर दीजेगा दोस्तों वीर शिम्भा रेड़ी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउथ की है और साउथ की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज की गई है फिल्म में नंदापूरी बाल कृष्ण मुख के भूमिका में है मीडिया रिपोर्ट के अनुशार बाल कृष्ण के फैंस फिल्म के ओडेटीव रिलिज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर शिमा रेडी ओडेटीव लेकफॉर्म डिजनी प्लस होस्ट स्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुशार मिली जुली परतिग्रियाओं के बावजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदसन किया है वीदेशों में शुरुआत पे इसकी काफी अच्छा कलक्सन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है बाल कृष्णन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुतु हसन और वरलक्ष्मी सरत कुमार भी दिखाई दिखेंगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद मालिन नी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हैरानी होगी यह फिल्म 110 करोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर टोटल कुल कमाई 500 करोड रुपे की कर लिया है लगभग तो दोस्तों यहत फिल्म वीरा सिमः रेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताईा नमस्ते दोस्तों और एक नई मुवी रिवीउ की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्स्तन से भरवबूर फिल्म साउथ की होती है ऐसे में आज की इस फीडियो में हम बात करने बाले हैं जिस मूवी के बारे में उसका नाम है वीर सिम्मा रेडी इस मूवी में कौन-कौन से एक्टर ने अपना लीड डोल निभाया है किस तरीके से काम किया है किस तरीके से इस movie ने जबर्दस्ट action और जबर्दस्ट खमाई की है इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस movie के full explain करने बारे हैं South action से फरफूर film में अगर आप देखना फसंद करते हैं तिस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी subscribe कर दीजेगा दोस्तों वीर सिंभा रेडी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउथ की है और साउथ की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज की गई है फिल्म में नंदापुरी, बाल कृष्ण, मुख के भूमिका में है मीडिया रिपोर्ट के अनुशार बाल कृष्ण के फैंस फिल्म के ओडेटीव रिलिज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सिमा रेडी ओटेटीव फ्लेटफॉर्म डिजनी प्लस होस्ट स्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुशार मिली जुली परतिकरियाओं के बावजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदसन किया है विदेशों में शुरुवात पर इसकी काफी अच्छा कलक्शन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है बाल कृष्णन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुतु हसन और वरलक्षमी सरत कुमार भी दिखाई दिखेंगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावए रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद मालेलिन नी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हैरानी होगी यह फिल्म 110 क्रोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर टोटल कुल कमाई 500 क्रोड रुपे की कर लिया है लगभग तो दोस्तों यह तो फिल्म वीरा सिम्हा रेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मुवी रिवीव की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से फिल्म साउत की होती है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जिस मुवी के बारे में उसका नाम है वीर सिम्हा रेडी इस मुवी में कौन-कौन से एक्टर ने अपना लीड डोल निभाया है, किस तरीके से काम किया है, किस तरीके से इस मुवी ने जबरदस्ट एक्शन और जबरदस्ट कमाई की है, इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस मुवी के फुल एक्स्प्लेन करने बारे हैं साउथ एक्सन से फरपूर फिल्में अगर आप देखना फसंद करते हैं इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी सस्क्राइब कर दीजेगा दोस्तों वीर सिम्भा रेडी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउथ की है और साउथ की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज की गई है फिल्म में नंदापुरी, बाल कृषन, मुख के भूमिका में है मीडिया रिपोर्ट के अनुसार बाल कृषन के फैंस फिल्म के ओडेटीव रिलीज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सिम्भा रेडी ओडेटीव फ्लैटफॉर्म डिजनी प्लस होस्ति स्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुसार मिली जुली परतिग्रियाओं के बाबजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदर्शन किया है वीदेशों में शुरुआत पर इसकी काफी अच्छा कलक्शन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है बाल कृष्णन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुतु हसन और वरलक्ष्मी सरत कुमार भी दिखाई दिखेंगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद मालेलिनी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हैरानी होगी यह फिल्म 110 करोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर टोटल कुल कमाई 500 करोड रुपे की कर लिया है लगभग तो दोस्तों यह फिल्म वीरा सिम्हा रेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मुवी रिवीव की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से भरपूर फिल्म साउत की होती है ऐसे में आज की इस फिडियो में हम बात करने बाले है जिस मुवी के बारे में उसका नाम है وीर सिम्मा रेडी इस मुवी में कौन-कौन से एक्टर ने अपना लीड ड्रोल निभाया है किस तरीके से काम किया है किस तरीके से इस movie ने जबरदस्ट action और जबरदस्ट खमाई की है इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस movie के full explain करने बारे हैं South action से फरपूर film में अगर आप देखना फसंद करते हैं तिस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी subscribe कर दीजेगा दोस्तों वीर सिम्हा रेडी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउत की है और साउत की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज की गई है फिल्म में नंदापुरी, बाल कृषन, मुख के भूमिका में हैं मीडिया रिपोर्ट के अनुसार बाल कृषन के फैंस फिल्म के ओडेटीव रिलीज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सिम्हा रेडी ओडेटीव लेटफॉर्म डिजनी फ्लस खोस्ट श्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुसार मिली जुली परतिग्रियाओं के वाबजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदर्शन किया है बीदेशों में शुरुआत पर इसकी काफी अच्छा कलक्षन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है बाल क्रिशन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुत्य हसन और वरलक्ष्मी सरत कुमार भी दिखाई दिखेंगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद मालिनी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हैरानी होगी यह फिल्म 110 क्रोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर टोटल कुल कमाई 500 क्रोड रुपे की कर लिया है लगभग तो दोस्तों यह फिल्म वीरा सिम्हा रेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मुवी रिवीव की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से फरपूर फिल्म साउथ की होती है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जिस मूवी के बारे में उसका नाम है वीर सिमा रेडी इस मूवी में कौन-कौन से एक्टर ने अपना लीड रोल निभाया है किस तरीके से काम किया है किस तरीके से इस मूबी ने जबरदस्ट एक्षन और जबरदस्ट खमाई की है, इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस मूबी के फुल एक्सप्लेन करने बारे हैं साउथ एक्षन से फरपूर फिल्में अगर आप देखना फसंद करते हैं तिस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी सस्क्राइब कर दीजेगा दोस्तों वीर सिम्हा रेडी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउथ की है और साउथ की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज की गई है फिल्म में नंदापुरी, बाल कृष्ण, मुख के भूमिका में हैं मीडिया रिपोर्ट के अनुशार बाल कृष्ण के फैंस फिल्म के ओडेटीव रिलीज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सीमा रेडी ओटरेटीव फ्लेटफॉर्म डिजनी प्लस होस्ट श्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुशार मिली जुली परतिक्रियाओं के बाबजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदसन किया है वीदेशों में शुरुवात पर इसकी काफी अच्छा कलक्षन देखा गया है वीर सीमा रेडी फिल्म जो है वह बाल कृष्णन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुतु हसन और वरलक्षमी सरत कुमार भी दिखाई दिखेंगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद मालिनी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हरानी होगी यह फिल्म 110 क्रोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर टोटलल कुल कमाई 500 क्रोड रुपे की कर लिया है लगबग तो दोस्तों यह तो फिल्म वीरा सिम्हा रेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मुवी रिवियू की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से फिल्म साउत की होती है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम बात करने बारे हैं जिस मुवी के बारे में उसका नाम है वीर सिम्हा रेडी इस movie में कौन-कौन से actor ने अपना lead role निभाया है, किस तरीके से काम किया है, किस तरीके से इस movie ने जबरदस्ट action और जबरदस्ट खमाई की है, इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस movie के full explain करने बारे हैं South action से फरपूर film में अगर आप देखना पसंद करते हैं, तिस video को like कर दीजेगा और इस channel को भी subscribe कर दीजेगा दोस्तों, वीर सिंभा रेडी यह film release कर दी गई है और film South की है और South की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी release की गई है फिल्म में नंदापूरी, बाल क्रिशन, मुख के भूमीका में हैं, मीडिया रिपोर्ट के अनुशार बाल क्रिशन के फैंस फिल्म के ओडेटीव रिलिज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सिमा रेडी ओटेटीव लेटफॉर्म डिजनी फ्लस होस्ट स्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुशार मिली जुली परतिग्रियाओं के बावजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदसन किया है विदेशों में शुरुआत पर इसकी काफी अच्छा कलक्षन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है वह बाल क्रिशन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुतु हसन और वरलक्षमी सरत कुमार भी दिखाई दिखेंगे फिल्म की कहानी साई मादम बूरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद माले निहनी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हरानी होगी यह फिल्म 110 करोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर टोटल कुल कमाई 500 करोड रुपे की कर लिया है लगपग तो दोस्तों यह तो फिल्म वीरा सिम्हा रेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मूवी रिवियू की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से फिल्म साउत की होती है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम बात करने बारे हैं जिस मूवी के बारे में उसका नाम है वीर सिम्हा रेडी इस मुवी में कौन-कौन से एक्टर ने अपना लीड डॉल निभाया है, किस तरीके से काम किया है, किस तरीके से इस मुवी ने जबरदस्ट एक्षन और जबरदस्ट कमाई की है, इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस मुवी के फुल एक्स्प्लेन करने बारे हैं साउथ एक्सन से फरपूर फिल्में अगर आप देखना फसंद करते हैं तिस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी सस्क्राइब कर दीजेगा दोस्तों वीर सिम्हा रेडी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउथ की है और साउथ की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज की गई है फिल्म में नंदापुरी, बाल कृषन, मुख के भूमिका में है मीडिया रिपोर्ट के अनुशार बाल कृषन के फैंस फिल्म के ओडेटी पर रिलीज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सिम्हा रेडी ओडेटी फ्लैटफॉर्म डिजनी प्लस होस्स्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुशार मिली जुली परतिग्रियाओं के वावजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदसन किया है वीदेशों में शुरुआत पर इसकी काफी अच्छा कलक्षन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है बाल कृष्णन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुत्य हसन और वरलक्ष्मी सरत कुमार भी दिखाई दिखेंगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद मालिनी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हैरानी होगी यह फिल्म 110 क्रोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर टोटल कुल कमाई 500 क्रोड रुपे की कर लिया है लगभग तो दोस्तों यह फिल्म वीरा सिम्भा रेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मुवी रिवियू की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सिन से भरफूर फिल्म साउथ की होती है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जिस मूवी के बारे में उसका नाम है वीर सिम्मा रेडी इस मूवी में कौन-कौन से एक्टर ने अपना लीड डोल निभाया है किस तरीके से काम किया है किस तरीके से इस मुवी ने जबरदस्ट एक्षन और जबरदस्ट कमाई की है इन सभी के बारे में बात करने बारे है और ही मुवी के फुल एक्स्प्लेन करने बारे हैं साउथ एक्षन से फरपूर फिल्में अगर आप देखना फसंद करते हैं तिस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी सस्क्राइब कर दीजेगा दोस्तों वीर सिंभा रेड़ी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउथ की है और साउथ की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज की गई है फिल्म में नंदापूरी बाल कृषन मुख के भूमिका में है मीडिया रिपोर्ट के अनुशार बाल कृषन के फैंस फिल्म के ओडेटीव रिलिज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सिमा रेडी ओडेटीव फ्लेटफॉर्म डिजनी प्लस खोस्ट स्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुसार मिली जुली परतिग्रियाओं के बाब जूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदर्शन किया है विदेशों में शुरुआत पर इसकी काफी अच्छा कलक्षन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है वह बाल कृष्णन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुतु हसन और वरलक्ष्मी सरत कुमार भी दिखाई दींगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपीचंद मालेलिनी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हैरानी होगी यह फिल्म 110 करोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर टोटल कुल कमाई 500 करोड रुपे की कर लिया है लगबग तो दोस्तों यह था फिल्म वीरा सिम्हारेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मुवी रिवीव की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से फिल्म साउत की होती है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जिस मुवी के बारे में उसका नाम है वीर सिम्हारेडी इस मुवी में कौन-कौन से एक्टर ने अपना लीड रोल निभाया है, किस तरीके से काम किया है, किस तरीके से इस मुवी ने जबरदस्ट एक्शन और जबरदस्ट खमाई की है, इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस मुवी के फुल एक्स्प्लेन करने बारे हैं साउत एक्सन से फरपूर फिल्में अगर आप देखना फसंद करते हैं ते इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी सस्क्राइब कर दीजेगा दोस्तों वीर सिम्भा रेडी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउत की है और साउत की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज की गई है फिल्म में नंदापुरी, बाल कृषन, मुख के भूमिका में हैं मीडिया रिपोर्ट के अनुसार बाल कृषन के फैंस फिल्म के ओडेटीव रिलीज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सिम्भा रेडी ओडेटीव लेटफॉर्म डिजनी फ्लस होस्ति स्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुसार मिली जुली परतिग्रियाओं के बाबजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदर्शन किया है बीदेशों में शुरुआत पर इसकी काफी अच्छा कलक्षन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है बाल क्रिशन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुत्य हसन और वरलक्ष्मी सरत कमार भी दिखाई दिखेंगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद मालिनी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हैरानी होगी यह फिल्म 110 क्रोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर टोटल कुल कमाई 500 क्रोड रुपे की कर लिया है लगभग तो दोस्तों यह फिल्म वीरा सिम्हा रेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया नमस्ते दोस्तों और एक नई मुवी रिवीव की वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों एक्सन से भरपूर फिल्म साउत की होती है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम बात करने बाले हैं जिस मुवी के बारे में उसका नाम है वीर सिम्मा रेडी इस मुवी में कौन-कौन से एक्टर ने अपना लीड रोल निभाया है किस तरीके से काम किया है किस तरीके से इस मूवी ने जबरदस्ट एक्शन और जबरदस्ट खमाई की है इन सभी के बारे में बात करने बारे हैं और इस मूवी के फुल एक्स्प्लेन करने बारे हैं साउथ एक्शन से फरपूर फिल्म हैं अगर आप देखना फसंद करते हैं इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और इस चैनल को भी सस्क्राइब कर दीजेगा दोस्तों वीर सिंभा रेड़ी यह फिल्म रिलीज कर दी गई है और फिल्म साउत की है और साउत की तमाम भासाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज की गई है फिल्म में नंदापुरी, बाल कृष्ण, मुख के भूमिका में है मीडिया रिपोर्ट के अनुशार बाल कृष्ण के फैंस फिल्म के ओडेटीब पर रिलिज होने का इंतिजार कर रहे थे और वीर सिमा रेडी ओटरेटीब फ्लेटफॉर्म डिजनी फ्लस होस्ट श्टार पर डाल दी गई और ऐसे में रिपोर्ट के अनुशार मिली जुली परतिकरियाओं के बावजूद इस फिल्म में सिनेमा घरों में काफी अच्छा परदसन किया है वीदेशों में शुरुवात पर इसकी काफी अच्छा कलक्षन देखा गया है वीर सिमा रेडी फिल्म जो है वाल कृष्णन दो किरदारों में दिखेंगे फिल्म में उनके साथ सुरुतु हसन और वरलक्ष्मी सरत कुमार भी दिखाई दिखेंगे फिल्म की कहानी साई मादम बुरा और स्री निवास गावे रेडी ने लिखी है और इसे गोपी चंद मालिनी के द्वारा निर्देशित किया गया है जानकर हरानी होगी यह फिल्म 110 करोड रुपे में बजट में बनी है और इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर टोटल कुल कमाई 500 करोड रुपे की कर लिया है लगफग तो दोस्तों यह फिल्म वीरा सिम्हा रेडी जिसके बारे में मैंने आपको बताया